नमस्कार दोस्तों, बीपीएससी यानी बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन के तरफ से एक नई vacancy की नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है। जी हाँ दोस्तों, यह भर्ती असिस्टेंट यानी सहायक के पद के लिए निकाली गई है। इन पदों के लिए आवेदन ऑनलाइन के माध्यम से लिए जाएंगे। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो को लाइक एवं शेयर करना ना भूलें। दोस्तों, इस भर्ती के बारे में सभी प्रकार की जानकारी हम आपको देंगे, आप वीडियो को अंत तक देखें। योग्यता क्या रहेगी, सीटों की संख्या कितनी है, आवेदन शुल्क कितना रहेगा, एज लिमिट क्या रहेगी और सैलरी कितनी मिलेगी, ये सभी जानकारी हम आपको देंगे। बीपीएससी असिस्टेंट की भर्ती आने से उन अभ्यर्थियों को बहुत खुशी है जो अभ्यर्थी इस फॉर्म का इंतज़ार कर रहे थे। तो दोस्तों, अगर आप भी इस पद के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो जल्द से जल्द इन पदों पर आवेदन करें, क्योंकि आवेदन तिथि जारी हो चुकी है जो आज यानी सात सितंबर 2022 से शुरू है और इसका लास्ट डेट तीस सितंबर 2022 है। दोस्तों, इस vacancy में कुल चौवालीस सीटों पर बहाली होने वाली है। बीपीएससी का फॉर्म अप्लाई करने के लिए जनरल और अनरिजर्व के लिए छः सौ रुपये शुल्क देना होगा। SC ST PH category के अभ्यर्थियों के लिए डेढ़ सौ रुपये शुल्क देना होगा और बीसी के लिए भी आवेदन शुल्क छः सौ रुपये रखा गया है। इस फॉर्म को भरने के लिए सभी कैटेगरी की महिलाओं के लिए डेढ़ सौ रुपये शुल्क रखा गया है। इस फॉर्म को भरने के लिए मिनिमम एज इक्कीस वर्ष रखा गया है। बीपीएससी के फॉर्म आवेदन करने के लिए कम से कम आपकी योग्यता ग्रेजुएशन होनी चाहिए। बिहार लोक सेवा आयोग में कैटेगरी वाइज सीटों पर vacancy निकाली गई है, जो अनारक्षित वर्ग के तेईस पदों पर, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए चार पदों पर, अनुसूचित जाति के लिए सात पदों पर, अनुसूचित जनजाति के लिए कोई पद नहीं है, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए आठ पदों पर, पिछड़ा वर्ग के लिए एक पद पर, पिछड़े वर्ग की महिलाओं के लिए एक पद पर बहाली निकाली गई है। कुल चौवालीस पदों पर बहाली की जाएगी। बिहार लोक सेवा आयोग में करियर बनाने का सपना देखने वाले युवा अभ्यर्थियों के लिए बहुत ही अच्छी भर्ती है। दोस्तों, अप्लाई करने से पहले आप एक बार ऑफिशियल नोटिफिकेशन को ज़रूर पढ़ लें। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए आप देखते रहें हमारे चैनल को। मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।